जो investigation में आया था उसमें जो paddler था जिसने इनको drug supply की उसको गिरफतार किया गया है और चुकि जिसकी premises पे जे drug पाई गई और फिर उनकी एक responsibility बनती है उनकी premises पे इस तरह की illegal activities होती है तो जो owner है shack का उसको भी इस मामले में गिरफतार किया गया है और इसके लावा इस मामले की जाच बिलकुल निरंते ठीक तरीके से चल रही है और multiple teams इसके काम कर रही है और इसमें एक team हम हर्याना भी भेजेंगे इसमें जो परिवार ने कुछ allegations लगाई है कि शंका जाहिर की थ उनको verify करने के लिए क्योंकि थो दोस डाउट वोड वोड रख वर विरिंग ओन दी इंवेस्टिगेशन फेकेस्ट तरीकेस्ट कर दोस जो प्राइब।